Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करेंगे nifty 50 और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स आगे चल के हमें देखने को मिल सकते हैं, एंड इसके अलावा बात करने वाले हैं कुछ ऐसे बेहतरीन स्टॉक्स जिनमें एक ज़बरदस्त मोमेंटम पेंडिंग है, तो आगे चल के उनमें अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों nifty 50 की। आज इसकी एक्सपायरी थी और अगर मैं बात करूं तो इसमें आप देख सकते हैं सेम जैसे कल bank nifty में हमें देखने को मिला था, सुबह सुबह आपको वोलाटिलिटी यहाँ पे देखने को मिली थी, उसके बाद एकदम फ्लैट कारोबार हुआ था, यानी प्रीमियम को डीके किया गया था, राइट। bank nifty में काफ़ी ज़बरदस्त तेजी हमें देखने को मिली थी। अब इस तरीके से आप जो है ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है, उसके बाद आपको यहाँ पे ज़बरदस्त मोमेंटम देखने को मिल सकती है। अब हम बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं मॉर्निंग में यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन किया था, उसके बाद ये पोल एंड फ्लैग पैटर्न बन चुका था, उसका ब्रेकआउट हुआ, ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिला। फिर यहाँ पे इसने जो कुछ टाइम कंसोलिडेशन किया, फिर एक ब्रेकआउट हुआ, ज़बरदस्त मोमेंटम फिर से आपको देखने को मिला। ओवरऑल अगर हम बात करें तो 500 पॉइंट्स की यहाँ पे पॉजिटिविटी हमें देखने को मिली है। दोस्तों bank nifty अपने क्रूशियल लेवल के आसपास आके खड़ी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अगर इसने इस लेवल को सस्टेन कर लिया, यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया, तो यहाँ पे आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, ज़बरदस्त तेजी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों उन स्टॉक्स के बारे में जिन्होंने एक अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया हुआ है, जो रिसेंटली मैंने स्टडी कराया था। आपको याद होगा एस बी सी एल, कल ही मैंने आपको स्टडी कराया था। आज के दिन में इसने 8% का मोमेंटम बना के दिया हुआ है। I hope आपने इसके पीछे का लॉजिक समझा होगा। नेक्स्ट stock E I H hotel, आपको याद होगा मैंने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था। ऑलरेडी इसने जो है 10% का मोमेंटम बना के दिया हुआ है और आगे भी ये मोमेंटम जो है हमें कंटिन्यू देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट stock एवलॉन टेक्नोलॉजी, किस किस को याद है? अगर याद नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बारी हमारा Telegram channel, और इस पे आप देखेंगे तो ये देखिए 576 पे मैंने आपको ये स्टडी कराया था, रिट्रेसमेंट कंप्लीटेड। तो आप देख सकते हैं उसके बाद क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिली है। 576 से आज इसने जो हाई लगाया है 640 का हाई लगाया हुआ है। नेक्स्ट stock एवरेस्ट कांटो, इसने भी एक अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाई है, छोटी सी पॉजिटिविटी में यहाँ पे क्लोजिंग दी है। हो सकता है ये वाला जो रेजिस्टेंस है अगर ये यहाँ पे ब्रेक हो जाता है तो उसके बाद फिर से आपको ज़बरदस्त मोमेंटम देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट stock ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन, आप देख सकते हैं मैंने इस लेवल के आसपास आपको स्टडी कराया था और क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिला है, आप देख सकते हैं। लास्ट 15 डेज में इसमें 36% का मोमेंटम इसने जो है बना के दिया हुआ है। I hope आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा और इसके पीछे का लॉजिक समझा होगा। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ बेहतरीन stock जिनमें एक ज़बरदस्त मोमेंटम पेंडिंग है। तो सबसे पहला stock है अपना गार्डन रीच, फंडामेंटली भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग stock है और आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं 40% की करेक्शन, मतलब 40% के डिस्काउंट पे आपको ये यहाँ पे मिल रहा है और आप देख सकते हैं ये इसका क्या है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। यहाँ से ये बाउंस बैक लेने की कोशिश कर रहा है। अगर ये बाउंस बैक कर जाता है, यहाँ पे सस्टेन कर जाता है, तो आपको वापस से ये लेवल आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। तो इसको भी आप अपने रडार पे रख सकते हैं, अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट हो गया I F G L. इसने जो हाई लगाया था वो 900 के आसपास का हाई लगाया था और उसके बाद इसमें जो गिरावट देखने को मिली थी, काफ़ी करेक्शन हो चुकी थी, 400 के आसपास का यहाँ पे लो लगाया था। लेकिन ये लो दोस्तों यहाँ पे अभी तक ब्रेक नहीं किया है। आप देख सकते हैं यहाँ से एक हाई लगाया, फिर एक लो लगाया, फिर एक हाई लगाया, फिर लो लगाया। मतलब आप देख सकते हैं एक छोटी सी रेंज में ये अपने आप को कंसोलिडेशन करते हुए लेके जा रहा है इस तरीके से। अगर ये यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे दे देता है तो आपको एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकती है। एटलीस्ट मैं कहना चाहूँगा अगर 650 के लेवल्स को अगर ये सस्टेन कर जाता है तो फिर आपको ये पॉजिटिविटी बरकरार दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट हो गया अपना कामत होटल। आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे इसने दिखाई दी और यहाँ से जो करेक्शन हुई है दोस्तों बिल्कुल इसी लेवल के आसपास ये आ चुका है। 203 पे अभी जो है ट्रेड करा रहा है। लेकिन कहना चाहूँगा यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक इसका इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है जहाँ से ये बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ से बाउंस बैक कर जाता है, इस तरीके से हमारी एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ होती है, तो अगर ये इसको ब्रेकआउट कर देता है एक मोमेंटम यहाँ तक आपको देखने को मिल सकता है। इस लेवल को भी अगर ये सस्टेन करेगा फिर उसके बाद इसमें ज़बरदस्त मोमेंटम आपको अपर साइड में देखने को मिल सकती है। Last but not the least on mobile global, इसको आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त चार्ट पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। बेसिकली आप देखेंगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं हायर हाइज हायर लोज की फॉर्मेशन यहाँ पे बनी हुई है और ये इसका एक रेजिस्टेंस है जिसको ये बार बार टेस्ट कर चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से जब से गिरावट हुई है उसके बाद ये वाला जो रेजिस्टेंस है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल बन चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं बार बार इसको क्या कर रहा है, रेजिस्टेंस कर रहा है। लेकिन अगर किसी भी रेजिस्टेंस या सपोर्ट को कोई भी इंडेक्स या stock अगर वो बार बार टेस्ट कर रहा है तो इसका मतलब वो रेजिस्टेंस या सपोर्ट यहाँ पे वीक होने लगता है और उसके चांसेस बढ़ जाते हैं कि वो यहाँ पे ब्रेक हो सकता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये बार बार यहाँ पे टेस्ट कर चुका है और आज की अगर मैं कैंडल की बात करूं ये करीब 16% की कैंडल है। आज जो मोमेंटम मिली है वो एक इंस्टीट्यूशनल प्राइस के थ्रू यहाँ पे मोमेंटम मिली है। अब आप देख सकते हैं अगर इसका यहाँ पे ब्रेकआउट होता है ज़बरदस्त मोमेंटम आपको फिर से दिखाई पड़ सकता है। तो इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। वेल, दोस्तों कहना चाहूँगा अगर आप भी सीखना चाहते हैं प्रो तरीके से stock का सिलेक्शन कैसे करते हैं, एक बड़े एंटिटी को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि यहाँ पे एक बड़े इंस्टीट्यूशन एक्टिव हैं और किस जगह पे ये घुसे हुए हैं, उसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, एंड इसके अलावा दोस्तों प्रॉपर एंट्री, प्रॉपर एग्जिट कैसे करते हैं, क्या टारगेट रखते हैं, क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए swing trading में, and one of the best intraday strategy जो हमने अपने कोर्स में दी हुई है। अगर ये सारी चीज़ें आपको सीखनी है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा कोर्स, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, आप जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये लर्निंग सीरीज अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें एंड शेयर करें अपने सभी दोस्तों में, एंड अगर आप नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।